दोस्तों, बिहार बोर्ड ने जो 2025 के मैट्रिक और इंटर एग्जाम के लिए dummy registration card जारी किया, इस dummy registration card को लेकर के तरह तरह के जो डाउट्स, जो सवाल हमारे सामने आ रहे हैं, मैं उन सब का समाधान कर रहा हूं, आपको उसके समाधान सॉल्यूशन बता रहा हूं। देखिए, एक नया मामला हमारे सामने आया है कि जो dummy registration card इस बार आया, नॉर्मली जैसे हर साल आता था कि बस अगर गलती है तो सुधार लीजिए, सुधार करवा लीजिए, और जिनका सब सही है वो उनको कुछ नहीं करना पड़ता था। लेकिन इस बार एक नई व्यवस्था अपनाई गई है और इस नई व्यवस्था के बारे में एक बात आपको याद रखना है, और यूं समझिए ना कि एक बहुत बड़ा टेंशन भी है। अगर इस नए नियम को फॉलो ना किया जाए तो आप एग्जाम देने से 2025 में matric inter का एग्जाम देने से भी वंचित हो सकते हैं। हालांकि इस मामले की गंभीरता को बहुत सारे स्कूल कॉलेज नहीं समझ पा रहे हैं और इसकी वजह से जो इसका खामियाजा होगा ना, वो भुगतना पड़ेगा स्टूडेंट्स को। ऐसा नहीं कि स्कूल वालों को, कॉलेज वालों को कोई नुकसान होने जा रहा है। अरे नुकसान तो नॉर्मली एक छात्र, एक स्टूडेंट ही उठाने वाला है। तो इसलिए एक स्टूडेंट होने के नाते आपको इस बात को समझना बेहद ज़रूरी है। देखिए, इस बार जो dummy registration card का नोटिफिकेशन आया, विज्ञापन आया, उस नोटिफिकेशन में बिहार बोर्ड ने स्पष्ट लिखा है। क्या लिखा है कि जो dummy registration card है, अब चाहे वो आप स्वयं download करें या फिर अपने स्कूल कॉलेज से प्राप्त करें, अगर download करने में समस्या हो रही हो या photo sign खुलने में समस्या हो रही हो, तो अंत उपाय, लास्ट उपाय वही है कि अपने स्कूल कॉलेज से संपर्क कीजिए, वहां से तो आपको 100% मिलेगा ही मिलेगा। अगर रजिस्ट्रेशन हुआ है आपका तो आपके स्कूल कॉलेज से आपका मिलेगा। और अगर मान लेते हैं कि स्कूल कॉलेज वाले भी आपका registration card आपको नहीं दे पा रहे हैं, मतलब साफ है कि आपका रजिस्ट्रेशन 2025 के मैट्रिक या इंटर एग्जाम के लिए हुआ ही नहीं है। तो इस बार मामला इतना आसान नहीं है कि बस dummy registration card ले लिया, उसको हमने चेक कर लिया, बात खत्म, सिर्फ इतना मामला नहीं है। अब ना इस साल की अगर हम बात करें तो आपको सिर्फ dummy registration card लेना ही नहीं है, उसको देखना है, गौर से देखना है, बारीकी से देखना है, उसके हर डिटेल पर नजर डालनी है, और अगर कोई गलती है तो पहले उसका सुधार करवाना है, और अगर गलती नहीं है तो भी एक काम तो सबको करना पड़ेगा, यानी चाहे जिनकी गलतियां हो चाहे जिनकी गलतियां नहीं हो। और ये सवाल बहुत आ रहा था कि अगर हमारे dummy registration card में कोई गलती ना है तो क्या हमें भी ये काम करना पड़ेगा, घोषणा पत्र का जो मामला है, डिक्लेरेशन फॉर्म का जो मामला है, क्या हमें भी वो अपलोड करवाना पड़ेगा? देखिए, ये नोटिफिकेशन जो आया था बिहार बोर्ड से, उसमें बिहार बोर्ड ने स्पष्ट लिखा है कि हर एक स्टूडेंट को अपना डिक्लेरेशन फॉर्म यानी घोषणा पत्र जरूर अपलोड करवाना है। अब चाहे उनका गलती हो या ना हो, मतलब जिनके dummy registration card में कोई गलती है उनको भी अपलोड करवाना पड़ेगा घोषणा पत्र, और जिनके dummy registration card में सब कुछ सही है उनको भी अपलोड करवाना पड़ेगा dummy registration card. मैंने अपलोड करवाना पड़ेगा कहा, आप स्वयं नहीं करना है आपको, ये काम आपको अपने स्कूल कॉलेज से करवाना है, ये काम आपका नहीं है, स्कूल कॉलेज ही करेंगे, उनको इसके लिए अलग से यूजर आईडी और पासवर्ड मिलता है, उसके माध्यम से करेंगे।
स्क्रीनशॉट आप देखिए, यहाँ पर जो आप स्क्रीनशॉट देख रहे हैं ये 12th class का, यानी जिन बच्चों को अभी 2025 में इंटर का एग्जाम देना है। देखिए हर एक बच्चे के सामने घोषणा पत्र अपलोड करने का सिलेक्ट फाइल का ऑप्शन दिया हुआ है। अब ये याद रखिए कि इतने बच्चे जो आपको लिस्ट में दिखाई पड़ रहे हैं, इनके सामने जो अपलोड करने का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इनमें जिनका जिनका अपलोड होगा केवल वही बच्चे 2025 के लिए एग्जामिनेशन फॉर्म यानी परीक्षा फॉर्म भर पाएंगे। और स्पष्ट है कि अगर परीक्षा फॉर्म भर पाएंगे तो ही वो फरवरी में होने वाले मैट्रिक इंटर एग्जाम में शामिल हो पाएंगे। अच्छा, ठीक उसी प्रकार से ये मैट्रिक का स्क्रीनशॉट देखिए, इसमें यहाँ पर इस लाइन पर ध्यान दीजिए, इसमें क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर स्पष्ट लिखा हुआ है कि अगर आप घोषणा पत्र अपलोड नहीं करवाते हैं तो 2025 के मैट्रिक एग्जाम फॉर्म को नहीं भर पाइएगा, और नहीं भर पाइएगा मतलब एग्जाम से वंचित। तो ये याद रखिए कि गलती हो या ना हो ये तो मामला ही नहीं है, गलती है तो सुधार करवाना है, वो तो एक अलग मामला हो गया, और गलती नहीं है तो सुधार नहीं करवाना है, लेकिन अपलोड तो सबको करवाना है। अगर एक बच्चे का भी अपलोड छूटा तो उस बच्चे का एग्जाम फॉर्म भरा ही नहीं पाएगा, और जब एग्जाम फॉर्म नहीं भराएगा तो स्पष्ट है कि वह बच्चा 2025 में फरवरी में होने वाले एनुअल मैट्रिक एग्जाम में और एनुअल इंटर एग्जाम में शामिल नहीं हो पाएगा। तो इस बात की गंभीरता को समझिए। अगर आपका कॉलेज कह रहा है, अगर आपका स्कूल कह रहा है कि नहीं जिनका सब सही है उनको ये घोषणा पत्र अपलोड करवाने की कोई आवश्यकता नहीं है, तो उनको ये नोटिफिकेशन दिखाइए, उनको बताइए, स्क्रीनशॉट दिखाइए और बोलिए कि हम सब का जो रजिस्ट्रेशन आपने किया उस पोर्टल को जरा खोल करके देखिए, और वहां पर हर एक बच्चे के नाम के सामने, हर एक बच्चा जिसका रजिस्ट्रेशन हुआ उसके नाम के सामने ये अपलोड करने का ऑप्शन हुआ है, यानी दिया हुआ है कि नहीं दिया हुआ है। जिसका जिसका अपलोड हो जाएगा ऑटोमेटिक वहां पर ये अपलोडेड दिखा देगा। और देखिए मैट्रिक वाले में लिखा हुआ है डिक्लेरेशन नॉट अपडेटेड, जिनका जिनका रेड से लिखा हुआ है मतलब उनका अपलोड नहीं हुआ है। और इंटर वाले में देखिए यहाँ पर अपलोड जिसका हो जाएगा ये अपलोड करने का ऑप्शन ही हट जाएगा। तो अपलोड तो सबको करना है, ये बात स्पष्ट याद रखिए। अब अगर किसी स्कूल के बच्चों को सुधार करने से मना किया जाए तो उनको भी ये नोटिफिकेशन दिखाइए कि जब हमको सुधार कराने का मौका मिला है तो सुधार क्यों नहीं किया जाएगा। और अगर कोई स्कूल या कॉलेज फिर भी सुधार नहीं करता है तो फिर अपने जिले के सक्षम पदाधिकारी से मिलिए, डीओ ऑफिस में मिलिए, उनको बताइए, या फिर जो आ, बिहार बोर्ड का या फिर पूरे शिक्षा विभाग का जो हेल्पलाइन नंबर दिया गया है, शिकायत का नंबर दिया गया है, उस पर शिकायत कीजिए। लेकिन याद रखिए कि अपलोड करने का जो एक नया नियम, घोषणा पत्र या डिक्लेरेशन फॉर्म जो अपलोड करने का नया नियम है, वो सबको अपलोड करना है। चाहे अगर सब सही है तो भी अपलोड होगा, अगर कोई गलती है तो सुधार करने के बाद अपलोड होगा, लेकिन अपलोड सबका होगा। और ये सुधार कैसे करवाना है डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड में, इसकी मैं पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप पूरा लाइव मैं आपको पिछली वीडियो में दे चुका हूँ। उस वीडियो का लिंक यहाँ पर मैं डिस्क्रिप्शन में और कमेंट में डाल रहा हूँ, यहाँ से भी आप देख सकते हैं। सुधार कैसे कराना है, कहाँ जाना है, क्या करना होगा, वो पूरी प्रक्रिया वहाँ दी हुई है। सुधार हुआ कि नहीं हुआ ये कैसे मालूम पड़ेगा डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड में, उसका भी तरीका बताया गया है, तो उस वीडियो में आप देख सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं हम अगली वीडियो में नए अपडेट के साथ।